श्यायर की ताजा खबरे देखने के लिए इन्वीसियन न्यूज को यूटूब पर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकान दबाना ना भूले फूलो जूञाट न्मस्कार निवु का इन्वीसियन प्राइम फिस भाइक के पिश्ष्षमें से सब्सक्राइब करिये हैं के पर जहु रत्यागु होग। आकडे जो है निरंतर बढ़ते जा रहे हैं हम मारश्च्र की बाद करें हम पूरे भारत की बाद करें तो कही न कई आकड़े जिस गती से बढ़ रहे है तो यह एक चिंता जनक स्थिती के तरब हम लोग बढ़ रहे हैं जी हाँ, बही नापपूर की बात के, तो 300 का अकड़ा पार हो चुका है नापपूर में, और सोमार रात में एक चौथी ब्रुत्य भी हो चुकी है जी हाँ, यह बहुत ही एक स्थिती बन रही है नापफूर की, अगर अकड़ों की बात करें तो जहाँ पर, 300 तक जो है पॉजिटिव केसे पॉज़ चुके वहीं चार मोते यहां कर पो चुकी है और इमेंसे जो दो मोते हैं वो एक यंग एज की दौरान हुई है जी हाँ टुटिन नाइन येर्स की पांडर बोडी का पॉजिटिव जो माइस था वो टुटिन एज का था उनकी जो है मौत हो को दे दे की सत्रण जी पुरा के साथ साथ अभी दूसरा होट सपोड बन गया है मौमिनपुरा जी हाँ एक सो पैतीस से भी जादा पोजिव बड़ा एक सो चालिस तक यह आखडा पोच चुका है मौमिनपुरा का और यह आखडा जो दिन बदिंग जैसे ही जो टेस्ट हो पॉजिटीव जो संख्या बढ़री वो मुमिनपुरा एल्ला के से काफी तादब में बढ़रे ये मुमिनपुरा वासियों के लिए और नाखपूर वासियों के लिए खासकर एक बहुत ही एक संगीन और बहुत ही एक चिंता-जनक स्थिती जो है बनती जा रही है और सबसे ड जाल है दो जोन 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 थि और बच और व्लीव जोन पशुड के रूणों में वोग दो सूरंड़ सपास्टोडरे से कि एज़ एक चुक्त की लिए झोह राएं एक ड़ा रूद सूर्कषा कैसे हो लूँट स्वुट है वह लूग इस रोख से डूर रह सके इस से की लोगों के अपने जिम्वेदारिया। इन दो विभागों में अगर हम इसको बाटे तो कही न के प्रशेशन अपने तरफ से सकती भरत रहा है कही न के पोशिश जा रही है। लोगों को कॉरेंटाइन किया जा रहा है लेकिन दूसरा पहलू जो है इस मुद्दे का वो यह है कि लोगों का सहयोग लोगों का को आपरेशन लोग स्थिति को किस तरह से आगे जा रहे है और खुद को कॉरेंटाइन करने के लिए क्या करने है या अपना सामाज एक नियुक्त बहुता से शहर में भीड दिखी कि वो बहुती एक नुस्तान दायक नजरा है एक गर्जिम्मेदाराना माहूल जो है जो है शहर का वो बन गया था इवन आज की भी हम अगर बात करें आज भी हम और आज जब नियूस करने के लिए निकलते हैं और हम लोग जो जोन इसे जोन जोन थे बात करें वहां पर अचानक एक विक्ति आज अजाता है वो बन पॉजिट्व पाया जाता है जिसकी कोई हिस्ट्री निरेती तो यह पता नेता कि कैसे मुझे यह रोग मुझे हुआ है तो किसी ना किसी रूप में यह आप पर हमला कर सकता है इसलिए फिर एक डिसिप्लिन में रखना पड़ेगा, खुद को कॉरंटाइन है, होम कॉरंटाइन आपको करना पड़ेगा, अपने परिबार वालों से भी आपको सुरक्षी अंतर रख के ही काम करने पड़ेगे, जी हा, सोचल डिस्टंसिंग याने फिजिकल डिस्टंसिंग आपको सम्मा करें, 20 सिकन तक आपको हाथों को बिल्कुल अपको धोना है, एक अच्छे हैंड वाश से आपको अपने हाथों को सुरक्षित रखना, क्योंकि आप कहीं पर पी जाते हैं, तो हाथों से इधर उधर से आपको चूर, आपके कपड़े, जब भी आ बाहर से घर जा रहे हैं, सारे कपड़े किसी साइनिटाइज या डेटॉल जैसी चीजों से आप उसको क्लीन करें, गरम पानी में धोये, मास्क आप अगर री यूज कर रहे हैं, तो मास्कों भी आपको डेटॉल की या किसे ऐसे ही चीजों में आपको दोना है, और फिर आपको उसका इस्तमाल करना ह जिया, और मंगलवार की सुभा की एक ख़वर आपको बता दूए ये कोरोना से थोड़ी हटके, बढ़ कोरोना से कही ना कही रिलेटेट मानी जा सकती है, ये शहर में पूरी तरह से जब लॉगड़ॉन हो चुका है, उसी कड़ी में एक शक्के चलते एक पती ने अपनी प लॉगड़ॉन से भले हम इसको कनिक ना करें, लेकिन कही ना कही दामपत्य जीवन का फ्रस्ट्रेशन जो है, ये ऐसी गटनाओं को उजागर करता है, कही ना कही कुछ अब्जर्विशन से होते हैं, कही ना कही मानसिक्ता जो है इस तर से बदल जाती है, कि आदमें ऐसे ग पहुचाने के कोशिश कर रहा है, उसी कड़ी में ऐसी घटना भी एक निंदनी है, और दूसरी बात बता दो आपको, कि जो अपने मजदूर थे हर जगे से रख रहते हैं, हम कल सोरी करने कहते हैं, उनको अपने अपने घर पहुचाए जा रहा है गवर्मेंट के रहा है, ज आप कुशिश कर रहे हैं, और श्रमेक एक्सप्रेस चलाई जा रहा हैं, और बारा तारिक से जो सथकार ने कहा था कि कुछ स्पेशल ट्रेने भी चलाई जा रहा हैं, तो कहीं न कहीं अपने फशे हुए लोग है, चाहे किसी भी परपसे गए हो, वो अपने गंतर वस्थान तक अपने घरों तक पहुच पाएंगे, लेकिन इस ट्रांजक्शन के साथ में एक जिम्मेदारिया उन सब के साथ में और जूड़ जाती है, वो यह है कि जहां से वो आ रहे हैं, अगर वो रेट जोन है तो उसका खयाल रखे, उसका संभा रखे, और जब वो अपने घर प अपने घर वालों को खत्रे में डाले, यह अपनी नई तिक जिम्मेदारिया, हर उस शक्स को निपानी पड़ी कि जो इस ट्रांस्पोर्टेशन के मोड से, चाहे वो बस से आ रहा हो, चाहे वो ट्रेंस से आ रहा हो, जो भी उनको सुविधाय मिल रहे हैं, उस सुविधा के पालन उनको करना बहुत जरूरी हो जाता है, जी हाँ, बिलकुल, और उसके साथ साथ शहर पूरी तरह से बंध है, कुछ महानगर पालिका ने कुछ रियायते दी थी, टेक्शियरी के दुकान बोलो, या फिर होजरी के कपड़ों की जो दुकाने है, या फिर आउटर इंड चोकस्तित, जिशार माट का, शायद आप भी जी हाँ, मैं खुद उस चीज का भुक्त भोगी हूँ, उस माट की मैं बात करूँगा, तो वहाँ पर लोगों को कॉल के जा रहे हैं कि हम आपको ऐसे सुविधाय देंगे, आपको इस रेट में इस सारी चीजी मिलेगी, आपक मैं कर दो देखा उसके पुटेज भी हम दर्शपों को जरूर दिखाएंगे, वहाँ पर ऐसा हुआ कि जो मेरे साथ में जो ग्राहत थे उननों ने कहा कि हमें इस चीज का यह दाम बताया गया था, लेकिन यहाँ के बाद में अलग बताया जा रहा है, जो कि यहाँ पर उसक मुझे तो पहले तो उसका बारकोड नहीं होने से काफी समय इंतधार करना पड़ा फिर मुझे कहा गया कि आपको खूद जाना पड़ेगा उपर के फ्लोर पे फिर आपको इसको चेंज करके लाना पड़ेगा पूरा मौल उस वख खाली था कई उनके करमचारी करण महां पर म नहीं बिल्कुल सारे इस मुझकिल घडी में जितने भी जरूत मंदू करना जो शुरू है उन्होंने ग्रह के साथ किस तरह से भीओ करना चाहिए और उनके लूट नहीं होनी चाहिए इस तरह का धान देना चाहिए जहां अजबुरी का फायदा कते ही उठाना नहीं सानिटाइजेशन रखना चाहिए उनको एक पैमपरिंग में ये वर्ड यूज करूँगा कि उनको बहुत सही तरीके से और सानुदी पूरुवक ही उनको आपने ठीट करना है हम सर्विस की बात करे हैं आप पैसा तो उतना ले रहे हैं ठीक है वैसी क्या बात नहीं करते ल द्यान रखने की काफी जरुवत है और इसका दुसरे पहलो पर हम बात करेंगे नाकपूर में जो कॉरंटाइन सेंटर है वहां पर भी कही ना कहीं कुछ दोविधाओं का भी सामना वहां के लोगों को करना पड़ रहा हैं लौग नाउन के बात की क्या स्थिती होगी हमारे शहर की आर्थिक स्थिती के लिए निपतने के लिए क्या होगा मजदूर जो स्थलानतरित हो चुके है उसके बात नाकपूर के युवाओ के लिए महाराष्टा के लिए एक अपोर्चिनिटी है उसको भी पॉजिटिव नोट पर अगर ले तो वह कैसे होगा हम इस पर बात भुले 24 गंटी निउस देखने के लिए डाउनलूड करी हमारा आया मवाल में 24 गंटी आपको मिले की राश्टिति क्राइम बॉलिवूर्ट स्पोर्स और मौसल समीत देश विदिश की तमांग खवे पर जाकर ताचा खव्यूकिली इंस्टॉल करी इन विसेंद्यूज आप इंस्टॉल दर आप नव इन विसेंद्यूज झाल खवे शायर की ताजा खबरे देखने के लिए इन वी से न्यूज को यूटूब पर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकाउन दबाना ना भूले प्राइब ब्रेके बाद फिर से दर्शको का स्वागत है जी हां हम बात कर रहे थे जहां पर आपने निरनतर बढ़ रहे हैं कि हम मुश्किलों की बात कर रहे थे वहां पर कुछ ऐसी वेवस्ताय जो है प्रशासन्य हालंकि काफी कोशिश कि इसको सुधारने की लेकिन कुछ जो चीजे है वहां पर जो प्रिकोशन्स की अंबर कर बात करेंच आप पर उस अचित तरीके से नहीं किया जा रहा है जिस तरीके से होना चाहिए हम लोगों को प्रशाषण ने कारंट्वाट्यन इसले किया गया है कि सोशल इसन्सिंग एक फिजिकल डिस्तंसिंग और यह एमेले होस्टेल के वीडियो है यह पूरे कुरंटाइन जो लोग है पूरे भाहर निकलाया है इनको समय पर खाना नहीं मिल रहा था इस वज़े से यह प्रताडित होके भाहर निकल के यह खाने की मांग कर रहे है कहीना कई जो टाइम टेबल है न्यूज में भी चले थे कि इस वक्त अध़ आथ यह खाने के शमय जो टाइम टेबल को नहीं फॉलो किया गया इस वज़े से परिशान होकर इन लोगों को बाहर निकलना पड़े कर श्के बढ़ बाद में पुलिस प्रशासन को हस्ताक्शिब करना पड़ ऑध उसके हस्ताक्शिब के बाद जो है कही तो प्रशासन को भी इस तरफ धान देना चाहिए कि वो एक्विप्ट रहें बाद यह कही गई कि ठेकेदार जो था जो था जो सप्लायर था वो सप्लायर के रेट में मिसमैच होने के वज़े से नया जो ठेकेदार है खाना बनाने वाला उनको चेंज किया गया तो इस चेंज एक भी आप ऐख जो जो है बदला हुआ और बदला ओके चलते जो है तत्कलिफ लोगों को हुई पहले कॉई जा हम गई क्वारंटाइन के लोगों के सिहत की अम अगर बात करें तो तो सेहत के साथ में कोई खिलवार नहीं होना चाहिए इसके तर अब प्रशा समने धान दे कर से जिए बात करते हैं वारे सोचिल मेडिया में जिए तो इसमें बताया जा रहा था कि उनको जो प्रेकफास जो है वो 11 बुजे मिलता है 11 बजे बाद कर दूरंट बाद उनके पास में आ गया तो यह जा एक कैसे चलेगा इससे तो कही ना कर लोगों ने कही रहा है प्रिशासनी का एक बिगड़ रहा है कि अपने घर पर अगर रहे तो हमारे खुद ज्यादा कर सकते हम गरम पानी से गरम पानी करेंगे गरम चाय पीएंगे ताकि हम अपने आपको सुरक्षित रह सके क्यों कि हमको भी जिम्मेदारियों का एसास है लेकिन यहां पर हमें जो होगी ठंड़ चाह मिल रही है और पानी जो है वही ठंड़ा पानी मिल रहा है तो इस वज़े से कहीं करें हमारे चिहत का हम को ही प्रेवली निगेटिव आई है तो हम फो सकता है कि हमें नहीं पता कि हमारे 20- Malaysia किसमेstory positive हो है और इस वज़़े से जो हम को एक विजिकल प्रश्यासन के प्रश्यासन के पहले ही बहुत सारी जिम्मेदारियां है कहीं ना कहें लेकिन लोगों के इस समस्या के तरफ ध्यान देने कार भी प्रयास जोरूर होना चाहिए बस यही उद्देश्श हमारा है इन वीडियो को दिखाने के पीछे जी हाँ यह थी अभी इसकी बात देश की बात करूँ तो देश में 70,000 के उपर आकड़ा बढ़ चुका है और बहुत बहुत स्पीड लिक पीछे 24 घंटों में 4,212 लोग पॉजिटिव पाये गए तो यह इस तादाद में यह संख्याव का बढ़ना बहुत ही खतरनाक साबित हो सकता इम्राद जियां कहीं कहीं प्रखने के लिए अलग अलग सर्कारे कुछ अपने सचाहों देरी है जैसे भी आ सरकार में बोला नितिश कुमार कि बिल्कुल यह जो रेल्वे से आवजन जो हो रहा है कहीं धो दोगा दायको सच्का जिए और इक बात तो यह जैसे एक ट्रेन में अज च तो कही ना कही इस पर जो है इस रोकना ये किस तरह से कहो पाएगा ये सोचनी वाली बात है अपको बता दू कि रेल्यवे पर जब मैंने देखा कि एक श्रमीक एक्सप्रेस जा रहे थी इसमें उस बोगीज में लोग बिलकुल बिंधास्त हो कर दो दो लोग चिपक कर आपसमय वो दर्वाजे पर बैठे थे तो कहा इस सोचल डिस्टंसिंग का पालन वो उन ट्रेनों म के बाद करू तो मैं आना चाहूँ में सुपर स्पेशालिटी होस्पिटल में जी जी मैं आपको को सुपर स्पेशालिटी होस्पिटल के कुछ विजिवल दिखाना चाहूँगा तो यह जो विजिवल्स हमने अभी देखे हैं सुपर स्पेशालिटी के जह पर सोचल डिस्टंसिंग का कते पालन नहीं होरा थर्मल स्क्रीनिंग और ज़र हो रही है लेकिन जो यह OPDK मरीज है जो बिलकुल और उनको धूप में कड़ी धूप में खड़े किया गया है और भी एक महला भी वहान गिर पड़ी थी चकर खाकर गिर पड़ी थी तेंपरेचर बढ़ रहा है और हालत तो मरीजों की वैसे ही ठीक नहीं रहती है इसको क्या बीमारी हो इसका कोई अनदाजा और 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 आप अलंगा जाए हूँ तो यह कही ना कही जो आखड़े की हम बात प्रशुल डिस्टेंसिंग को रखे हम इन बीमारियों को पी लेकिन मेडिकल के बात करें जहीं सुरुल स्पेशल लीटिक जहां पर अगर जहां पर हम अपने आपको ठीक करने के लिए जा रहे हैं वहीं पर अगर यह स्थिती होगी तो हम अपने जो स्वास्ते की कामना कैसे क हम क्या गुंजाइश्ट कर सकते हैं जहां बिल्गुल बहुत जोहिंबरा हास्ता हो सकता है अगर इस तरह से अगर सोचल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं लगेगा इसलिए इसोर भी धान देना बहुत ज़रूरी है यह तो होगए हम प्रशासन से गुजारिश करे रहे लेक से बार-बार कह रहे हैं कि आप घर पी रहे बिना वज़र गर से बाहर ना निकले सोचल डिस्टेंसिंग का पूरी तरह से पूरे-पूर पूर्पालर गराग करें कि यह तब हम पुरोना को हरा सकते हैं लौग नाउन का इक इश्यू है इम्रान बढ़ेगा चालू रहेगा पुरी प्राइम मिनिस्टर जी भी देश को संबोधित करने जा रहे हैं करने करेंगे वो भी स्थिती जो है इस वक जाए जब हम बात कर रहे तो इस वक इंतजार कर रहे है कि प्राइम मिनिस्टर क्या कहेंगे प्रोग्राम के बाद में बता भी चलेगा वो भी हम दर्शको तक जरूर पहुचाते रहेंगे, स्थिती को कंट्रोल में लाना इस वग बहुत जरूरी है, और इसके लिए सभी का योगदान, पुरे देश वासियों का योगदान, सभी का इंडियोर योगदान बहुत ही आहम हो जाता है, ये स्थिती बन पट रही है, तो इस तरह से जो है जो स्थिती जो है ये बहुत कठीन होते जा रही है, जी हाँ, बिल्कुल देश की स्थिती और नापपूर की स्थिती आपको बता दो कि 300 पार कर चुका है अगड़ा, ये भी एक बहुत ही सोचने स्थिती है, 313 शतक जो है नापपूर ने पार कर चुके हैं, और चार मोत य कि हम संबल जाए और हम कोशिश करें कि हम अपने आपको जो है यहां से ये स्थिती से दूर रखे, कोर्ना पॉजिटीव से हम लोगों को दूर रहना है और सेल्प कॉरंटाइन जो है यही इस वक्त सबसे एह मुद्दा है और हम अपने घर में अपने सभी पूरे परिवार का ध्यान रखना है और इन आकड़ों को रोकने में साहय अता करनी है जी हां दर्शकों से लेंगे हम फिलाल विदा और सब को कहेंगे घर में रहे और सुरक्षीत रहे बिल्कुल आप अपना ध्यान रखे घर में रहे स्वस्त रहे हम बीसीन के माधियां से ताजा जानकारी से आपका उगत कराते रहेंगे लेकिन इस वक्त हमारी और आपके सबसे बड़े प्राइरिटी है कि हम इस प्रादुर्भाव को कोरोना नामक कोविड-19 को बढ़ने से ज़रूर रोके और ध्यान रखे अपना खुद का और समाज का देश का रमार इशार का बने रहे हैं मे